1st January 2020 से आज तक का Stock vs. Nifty का comparative चार्ट देखते हैं, Price Fall और Price Rise दोनों एक ही चार्ट में देखने को मिलता है, 1st January 2020 से मार्च 2020 तक Nifty 38% डाउन था और ये Stock सिर्फ 10-15% नीचे गया, तो हमें इस Stock को Full Marks देने चाहिए. Nifty की movement, तो इस Stock की movement के सामने फिकी पड़ गई, क्या तेजी से बढ़त ली है इस Stock ने, Stock का Long Term Performance भी देख लेते हैं. 1-1 2014 को Share Price थी, और Index था, 6 साल बाद Share Price थी, और Index था, Lockdown में जब Lowest Point पर Market थी, तब 23 मार्च 2020 को Share Price थी, और Index था, और Current Price है, और Index है, अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है, तो हमारे Stock में चार बाते होनी चाहिए. 1-1 लंबी एउदी में Share Price बढ़ती रहनी चाहिए. 2-जब Market में बड़ी गिरावट आती है, तो हमारा Stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए, Nifty के मुकाबले. 3-जैसे ही Market रिकवर होती है, हमारा Stock तेजी से रिकवर भी करना चाहिए, Nifty के मुकाबले. 4-अपने सेक्टर का Top Share होना चाहिए. इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा Share Nifty से बेटर है या नहीं, यानि की पहले 3 पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे. अगर आपको सेक्टर का Top Share चुनना है, तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है. 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये. 6 साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुँ 1 लाग रुपए हो गए. मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई. और करंट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है. 1-1-2014 के दिन थर्ड पॉइंट शेर में जीता ओवर ओल निफ्टी जीता यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोसिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती एवडी के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये कमपेरिशन है 1 अक्टोबर 2020 से आज तक की यहां पर शेर मजबूत रहा ये कमपेरिशन है 1 अक्टोबर 2020 से आज तक की यहां पर शेर मजबूत रहा थांक्यू